दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है मेरे Fish Farming यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम बहुत ही जानकारी युक्त वीडियो लेकर के आए हैं एक बार फिर आज से। जिस तरह से हम प्रयास करते हैं कि प्रत्येक दिन आपके लिए किसी न किसी नए टॉपिक पर आपको अच्छी अच्छी जानकारी, गुणकारी जानकारी देने का प्रयास करें दोस्तों, उसी कड़ी में हम फिर से आज कुछ नया चीज़ आपको बताना चाह रहे हैं दोस्तों। तो यह बहुत ही उपयोगी वीडियो है आपके लिए। हम कहना चाहते हैं दोस्तों कि अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें Fish Farming चैनल को दोस्तों, और इसी तरह का वीडियो आप प्रत्येक दिन पाते रहें दोस्तों। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं समय नहीं लेते हुए दोस्तों। आज हम बताने जा रहे हैं कि आप अपने पौंड पर या अपने घर पर पौंड के नज़दीक यानी तालाब पर आप किस तरह से होममेड फीड बनाएंगे, उसी के बारे में बहुत गुणकारी वीडियो है। आपको बनाने का सारा पता चल जाएगा, आपको कौन-कौन सा सामान लेना है होममेड फीड करने के लिए, बनाने के लिए दोस्तों। यह बहुत कम लागत आने वाला है इसमें दोस्तों। तो हम जिस तरह से बताते हैं उस तरह से आप काम करेंगे, बहुत अच्छा ग्रोथ होगा दोस्तों आपकी मछलियों का। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से एक एकड़ तालाब के लिए आपको होममेड फीड बनाने का जुगाड़ बता रहे हैं दोस्तों। हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपके पास क्या-क्या चाहिए होममेड फीड बनाने के लिए। एक बार बनाने का हम सारा वजन बताते हैं, उसी तरह से क्रम से आपको बनाते जाना है और अपने मछलियों को खिलाते जाना है, अच्छा ग्रोथ पाते जाना है दोस्तों। तो दोस्तों पहले आपको 20 केजी गोबर ले लेना है। आपको गाय का गोबर, देसी गाय का गोबर अगर मिल जाता है, चूँकि सारे मछली पालक लगभग देहात में रहते हैं, आज जो मछली पालक देहात में नहीं टाउन में रहते हैं, टाउन के आसपास वह तालाब में मछली पालन करते हैं, उनके लिए हम बताना चाहते हैं कि वह भी खटाल से गोबर ले लेंगे। तो खटाल के गोबर में क्या फ़ायदा होता है, खटाल में जो गाय पाला जाता है उस गाय को चोकर खिलाया जाता है, तो वह जो गोबर होता है, चोकर खाने वाली गाय जब गोबर देती है तो यह आपकी मछलियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है दोस्तों। तो जो भी लोग टाउन के आसपास रहते हैं उनको भी टेंशन लेने की कोई चिंता नहीं है। देहात वाले के पास तो गाय होता ही है, आसपास में उनको मिल ही जाता है, या वो हो सकता है वे खुद पालन कर रहे होंगे दोस्तों गाय का। तो दोस्तों हम बता रहे थे कि 20 केजी आपको गाय का गोबर ले लेना है और 20 केजी आपको सरसों की खली ले लेना है दोस्तों। अगर सरसों की खली नहीं मिलती है, चूँकि अभी सरसों का तेल का दाम बहुत बढ़ गया है, खली का दाम भी बढ़ गया है, तीस रुपये बत्तीस रुपये के आसपास अभी मेरे यहाँ दे रहा है, पता नहीं आपके यहाँ किस रेट में दे रहा होगा दोस्तों। तो अगर हम कहना ये चाह रहे हैं कि सरसों का खली का दिक्कत होगा तो आप मूंगफली की खली भी ले सकते हैं दोस्तों, यह भी बहुत गुणकारी होता है। तो 20 किलो आपको खली लेना है, 15 केजी आपको राइस ब्रान लेना है दोस्तों, 6 केजी गुड़ जिसको आप सीरा बोलते हैं, जैगरी भी बोला जाता है उसको दोस्तों, और 300 ग्राम एन पी के लिए लेना है, 250 ग्राम यूरिया मिक्स करना है उसमें, और 100 ग्राम बेकिंग पाउडर ले लेना है दोस्तों। ये 6-7 चीज़ जो हम बता दिए हैं आपको दोस्तों। आपको हम एक बार फिर से बोल देते हैं, 20 केजी गाय का गोबर, 20 केजी सरसों की खली, नहीं मिलने पर आप मूंगफली की खली लेंगे, पंद्रह के जी राइस ब्रान, राइस ब्रान नहीं लेने, नहीं मिलने पर आप मकई का दारा ले लेंगे पंद्रह के जी, छः के जी आप गुड़ ले लेंगे सस्ता वाला दोस्तों, तीन सौ ग्राम एन पी के ले लेंगे, ढाई सौ ग्राम यूरिया ले लेंगे और सौ ग्राम बेकिंग पाउडर आपको मिल जाएगा दोस्तों। ये सारी चीज़ों को ले लेना है। अब हम आपको बता देते हैं किस तरह से आपको बनाना है। हम दो विधि बना बताएंगे इस वीडियो में यह भोजन बनाने के लिए दोस्तों। जैसे पहला विधि है कि आप के तालाब के पास अगर कुछ जगह है तो उस जगह पर आप एक गड्ढा खन लेंगे, चार फीट बाई चार फीट का, चार फीट लंबा और चार फीट चौड़ा, डेढ़ या दो फीट दो फीट गड्ढा गहरा खन लेंगे दोस्तों। दूसरा हम बताने जा रहे हैं कि अगर आपके पास 200 लीटर का एक ड्रम होगा, जो कि एक दो वीडियो में हम आपको बताए हुए थे कि आपको अपने तालाब पर क्या सब रखना चाहिए दोस्तों, तो उस क्रम में हम 200 लीटर वाले ड्रम के बारे में भी आपको बताए हुए। तो सारे चीज़ों को, जो जो चीज़ हम बताए हैं दोस्तों, उसको एक साथ मिला करके बीस बीस के जी गोबर, बीस के जी खली, पंद्रह के जी राइस ब्रान, छः के जी गुड़, तीन सौ ग्राम एन पी के, जो भी हम बताए हैं सारे को उस ड्रम में मिला करके आपको अड़तालीस घंटे तक दोस्तों उसको छोड़ देना है। वह बहुत अड़तालीस घंटे के बाद दोस्तों आप देखेंगे कि बहुत गंध जैसा उसमें आने लगेगा और हो सकता है तो बहुत सारा कीड़ा भी उसमें उत्पन्न हो जाएगा दोस्तों। इसका मतलब है आपको लगने लगे कि इसमें कीड़ा हो गया है, फिर से उसमें आप पानी मिला दें जितनी आवश्यकता हो और सारे तालाब में ब्रॉडकास्ट कर दें इसको। आप सारे तालाब में चारों तरफ से, ऐसा नहीं है कि एक जगह या दो जगह से, आप सारे तालाब में चारों तरफ घूम घूम करके इसको अच्छी तरह से पानी मिला मिला करके छिड़कवा दें दोस्तों। अब दोस्तों दो दिन के बाद आपको लगेगा कि आपके तालाब की पानी हरा रंग हो गया है। हरा हो गया है, इसका मतलब है कि आपके तालाब में मछलियों के लिए भोजन तैयार हो गया है। तो यानी कि मछलियों के लिए भोजन यानी कि प्लैंकटन बन गया है, जू प्लैंकटन, फाइटोप्लैंकटन दोनों का निर्माण हो जाता है, जिससे आपकी मछलियों का ग्रोथ बहुत अच्छा होता है। और यह क्रम आपको प्रत्येक पंद्रह दिनों के अंतराल पर यह करते जाना है। एक चीज़ आपको ध्यान ये रखना है कि आपका पानी, तालाब का पानी बहुत ज़्यादा हरा नहीं हो जाए। गहरा हरा अगर हो जाता है आपके तालाब का पानी, तो हम जो बता रहे हैं कि प्रत्येक पंद्रह दिनों पर यह विधि आपको अपनाना है, तो आप उसमें लेट कर देंगे, उसको यह भोजन देना बंद कर देंगे। जब नॉर्मल कलर हो जाएगा आपके तालाब के पानी का, तब जा कर के आप फिर से आप यह भोजन तैयार करके अपने मछलियों को देंगे दोस्तों। और पानी का निरीक्षण हर समय करते रहना है आपको। यह फिर हम बताते हैं कि जब पानी ज़्यादा हरा हो जाए तो भोजन बंद कर देना है दोस्तों। तो धन्यवाद, हम यहीं पर वीडियो समाप्त करते हैं। अगर यह वीडियो आपको पसंद आएगा दोस्तों, यह होममेड फीड जो गांव का भोजन है मछलियों के लिए पसंद आएगा आपको दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।